नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल पे और हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक लेटेस्ट वीडियो के साथ। एक बड़ी अपडेट आ गई है निकल के यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन UGC की तरफ से। अब एक साथ दो डिग्री कोर्स भी कर सकते हैं छात्र, तो बड़ा फैसला ले लिया गया है। तो इसके बारे में बिल्कुल विस्तार से आपके साथ वीडियो के माध्यम से बात की जाएगी। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखिएगा और लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। ये देखिए, बड़ी अपडेट आ गई है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने दी मंजूरी, अब एक साथ दो डिग्री कोर्स कर सकेंगे छात्र। पूरी न्यूज देख लेते हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने छात्रों को एक ही समय में दो डिग्री पाठ्यक्रम को एक साथ करने की अनुमति के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इन दोनों डिग्री कोर्स में से एक रेगुलर मोड में और दूसरे को ओपन या डिस्टेंस लर्निंग के माध्यम से करना होगा। तो ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, दोनों रेगुलर मोड में नहीं हो सकते हैं। एक आपको कोरस्पॉन्डेंस डिस्टेंस या ओपन से करना होगा और एक रेगुलर मोड से आप कर सकते हैं। एक छात्र दो अलग-अलग पाठ्यक्रमों के साथ-साथ विभिन्न संस्थानों से दो डिग्री हासिल कर सकता है। इस विषय में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग जल्द ही एक आधिकारिक अधिसूचना जारी करेगा। UGC के उपाध्यक्ष भूषण पटवर्धन की एक समिति ने लोगों से मिले फीडबैक के आधार पर इस प्रस्ताव पर काम किया। समिति के अनुसार चूंकि नियमित डिग्री में न्यूनतम उपस्थिति अनिवार्य है, इसलिए दूसरी डिग्री दूरस्थ शिक्षा या ऑनलाइन मोड के माध्यम से ही होनी चाहिए। इससे समिति को लगता है कि छात्रों को बेहतर कैरियर के अवसर मिलेंगे। UGC के सचिव ने कहा कि हाल ही में आयोग ने एक प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इस निर्णय के आधार पर एक छात्र को एक साथ दो डिग्री करने की अनुमति दी जाएगी, लेकिन इन दो डिग्रियों में से एक नियमित तरीके से और दूसरी ऑनलाइन दूरस्थ माध्यम से पूरा करना होगा। साथ ही उन्होंने कहा कि इस संबंध में जल्द ही अधिसूचना जारी कर दी जाएगी। तो दोस्तों, बड़ी अपडेट आ गई है निकल के, बड़ी खुशी की बात है। नई अधिसूचना बड़ा ही जल्द जारी की जाएगी UGC की तरफ से। जब भी ये अधिसूचना जारी होगी वो इन्फॉर्मेशन भी हम आपको प्रोवाइड करा देंगे इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से। उसके लिए कर लीजिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब। तो ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।